नमस्कार दोस्तों, यदि आप आगे आने वाले समय में Air India से Travel करने वाले हैं तो ये वीडियो आपके बड़े काम की रहने वाली है। इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए ताकि आपको Air India से आ रही ज़रूरी जानकारी मिल सके। दोस्तों, Air India के द्वारा Baggage से जुड़े हुए नियमों में बदलाव किया गया है। अब आप केवल एक bag ही चेक इन में अपने साथ लेकर Travel कर सकते हैं। यदि आप दो bag लेकर Travel करेंगे तो आपको कम से कम चार हज़ार रुपये एक्स्ट्रा देने पड़ सकते हैं। दोस्तों, Air India के द्वारा ये नया नियम यूरोप और यूके Travel करने वाले लोगों के लिए अक्टूबर महीने से ही लागू कर दिया गया है। और सबसे ज़रूरी बात यह है कि आपका bag का वेट तेईस किलो से ज़्यादा का नहीं होना चाहिए। यदि आपका bag तेईस किलो से ज़्यादा का होगा तो भी आपको एक्स्ट्रा पैसा देना पड़ेगा। इसके अलावा यदि आप दो bag अपने साथ लेकर Travel करेंगे चेक इन में तो भी आपको कम से कम चार हज़ार रुपये एक्स्ट्रा पैसे देने पड़ सकते हैं। Air India अब एक प्राइवेट कंपनी बन चुकी है और अब Air India का मकसद है प्रॉफिट कमाना, इसलिए Air India के द्वारा ये नए नए नियमों में बदलाव किए जा रहे हैं। जब Air India एक सरकारी एयरलाइंस कंपनी हुआ करती थी तब Air India डोमेस्टिक फ़्लाइट में भी 25 किलो तक के bag को चेक इन में कोई भी चार्ज नहीं लगाती थी, लेकिन अब उसको भी कम करके 15 किलो कर दिया गया है। और 15 किलो से अधिक का यदि आप bag चेकिंग करते हैं तो भी आपको एक्स्ट्रा पैसा देना पड़ेगा। तो दोस्तों, Air India से Travel करते समय आप अपने Baggage का ज़रूर ध्यान रखें।